हरी मिर्च ना खाने वाले ध्यान से सुने। पहला, रक्तचाप को कंट्रोल करने में हरी मिर्च काफ़ी फायदेमंद होती है। हरी मिर्च में रक्तचाप का स्तर नियंत्रित रखने के गुण होते हैं। दूसरा, हरी मिर्च में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, जो किसी भी प्रकार के संक्रमण से शरीर और त्वचा की रक्षा करते हैं। यह त्वचा के लिए एंटी इन्फ्लेमेटरी मेडिसिन की तरह काम करती हैं। तीसरा, रक्त में यदि ग्लूकोज का स्तर बहुत अधिक बढ़ जाए तो डायबिटीज़ की बीमारी हो जाती है, जो धीरे-धीरे पूरे शरीर को खोखला कर कई तरह की बीमारियों को जन्म देती है, हमारे शरीर को बीमारियों का घर बना देती है। इसलिए ब्लड शुगर का स्तर कंट्रोल रखना बेहद ज़रूरी है। खाने में हरी मिर्च का सेवन करके आप यह काम आसानी से कर सकते हैं। चौथा, हरी मिर्च में भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है, जो रोगों को लड़ने की क्षमता में वृद्धि कर हमारी प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत बनाता है। हरी मिर्च खाने के बाद आपकी बंद नाक का खुल जाना भी इसी का एक उदाहरण है। पांचवा, कैंसर से लड़ने और शरीर को सुरक्षित रखने के लिए भी हरी मिर्च बेहद फायदेमंद है। इसमें भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, जो शरीर की आंतरिक सफाई के साथ ही फ्री रेडिकल से बचाकर कैंसर के खतरे को कम करते हैं। छठा, हरी मिर्च में सिर्फ विटामिन सी ही नहीं बल्कि विटामिन ए, पोटासियम, मैग्नीशियम जैसे पोषक तत्व भी भरपूर मात्रा में होते हैं, जो शरीर का इम्यून सिस्टम बेहतर बनाने में हमारे शरीर की मदद करते हैं। सातवां, इसके सेवन से फेफड़ों के कैंसर का खतरा भी कम होता है। अतः जो लोग धूम्रपान का सेवन करने वाले लोग हैं उनको हरी मिर्च को अपने भोजन में ज़्यादा से ज़्यादा शामिल करना चाहिए, क्योंकि उन्हें फेफड़ों के कैंसर का खतरा सबसे अधिक होता है। आठवां, हरी मिर्च को मूड बूस्टर के रूप में भी जाना जाता है। यह दिमाग में एंडोर्फिन का संचार करती है, जिससे हमारा मूड काफ़ी हद तक खुशनुमा रहने में मदद मिलती है। बार-बार सर्दी जुकाम हो जाता है या साइनस की समस्या है तो आपको अपने भोजन में हरी मिर्च का सेवन करना शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि हरी मिर्च म्यूकस मेम्ब्रेन्स को उत्तेजित करती है। इससे म्यूकस पतला होकर निकलना और इसका स्राव भी कंट्रोल में रहता है, जिससे नाक अटने और जल्दी जुकाम होने की समस्या आपको कभी नहीं होती। आप इनसे बचे रहते हैं। बाकी हरी मिर्च खाकर आयरन, विटामिन सी और बी कॉम्प्लेक्स की भी प्राप्ति होती है हमारे शरीर को, जो शरीर को स्वस्थ बनाए रखने में हमारी मदद करता है। दसवां, वजन को घटाने में हरी मिर्च आपके लिए बेहद फायदेमंद होती है। जो लोग तेज़ी से वजन घटाना चाहते हैं उन्हें इसका सेवन करना चाहिए। इसका प्रमुख कारण है कि हरी मिर्च में कैलोरी बिल्कुल भी नहीं होती। इसके प्रयोग से आप पोषक तत्वों को तो ग्रहण करते हैं, लेकिन शरीर को कैलोरी नहीं मिलती। परिणाम है कि आपका वजन तेजी से कम होता है। ग्यारहवां, विटामिन ई से भरपूर हरी मिर्च आपकी त्वचा के लिए भी बेहद फायदेमंद होती है। यह आपकी त्वचा को स्वस्थ बनाए रखने के साथ ही आपकी त्वचा में कसाव भी लाती है, जिससे आपकी त्वचा जवां और खूबसूरत दिखाई देती है। आपके चेहरे पर बुढ़ापा दिखाई नहीं देता। बारहवां, हरी मिर्च पुरुषों में प्रोस्टेट कैंसर के खतरे को कम करती है। वैज्ञानिकों द्वारा किए गए एक अध्ययन के अनुसार हरी मिर्च खाने से प्रोस्टेट की समस्या पूरी तरह से ऑलमोस्ट समाप्त हो जाती है। तेरहवां, दिल के लिए भी हरी मिर्च काफ़ी फायदेमंद होती हैं। एक शोध के अनुसार हरी मिर्च से हृदय से संबंधित सारी बीमारियां ठीक हो जाती हैं। इससे रक्त में थक्कों की समस्या ठीक हो जाती है और हमें दिल की बीमारियों का सामना नहीं करना पड़ता। चौदहवां, यह आपके पाचन तंत्र को मजबूत कर पाचन क्रियाओं को दुरुस्त करती है। हरी मिर्च में फाइबर भी काफ़ी अच्छी मात्रा में मौजूद होते हैं, जिसे मिर्च खाने से आपके जो आप भोजन खाते हैं उसका पाचन जल्दी हो जाता है। पंद्रह, इसमें प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाला विटामिन सी चोट या घाव को भरने के काम में सहायक होता है। विटामिन सी हड्डियों, दांतों और आंखों के लिए भी बेहद कारगर दवा की तरह काम करता है। सोलह, अर्थराइटिस के मरीजों के लिए भी हरी मिर्च काफ़ी फायदेमंद होती हैं। इसके अलावा यह शरीर के अंगों में होने वाले दर्द को भी कम करने में बेहद सहायक होती है। इसलिए अर्थराइटिस के मरीजों को भी इस हरी मिर्च का सेवन करना चाहिए। तो देखा दोस्तों, कितनी कारगर है ये हरी मिर्च आपके शरीर को बहुत सारी बीमारियों से बचाने के लिए। दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी और कौन सी जानकारी सबसे अच्छी लगी, आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दोस्तों, यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। यदि आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो ज़रूर करें। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं ऐसे ही ज़बरदस्त टिप्स के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। आप सभी अपना ख्याल रखना। आपका दिन शुभ हो, आपका दिन मंगलमय हो।